शामली जनपत की सदर कोतवाली क्षेत्र के केराना रोड पर करोडों रुपे की संपत्ती पर जबरजस्ती कबजा करने और ताला लगाने का विरोध करने पर पिडित परिवार वालों को आदा दरजन से ज़ादा संख्या में आकर लोगों ने मारपीट की घटना को अंजाम गटना के दोरान मोके पर पहुंची पुलीस मामले की जाच पड़ताल में जुड़ गई है वहीं पुलीस की मौजूदगी पर मीडिया करमियों के साथ भी आरोपियों ने बदसलुगी की जबकि प्रॉपर्टि का मामला कोर्ट में विचारा धीन है चोरी उपर से सीना जो की कीमत की संपत्ती थी उनकी मौत के बाद उस संपत्ती पर कपजा हमारा है लेकिन उसी संपत्ती के विवात को लेकर पती वह मेरी ननन नंदोई के भी संपत्ती को लेकर विवात चल रहा है इसका मामला कोर्ट में विचारा धीन है उसी क्रम को लेकर आज संपत्ती पर पत्मी सलमान निवासी गंड पानीपत फिरोज पुत्र अकील निवासी पानीपत एक जूट होकर आए और जबरदस्ती ताला लगाने लगे जिसका हमने विरोध किया तो उन्होंने लाठी टिंडों से हमारे उपर हमला कर दिया घटना की सूचना मिलते ही पुलीस मौके पर महुची और मामले की जांच परताल में जुड़ गई जबकि वही घटना की कवरेज कर रहे कि स्थानी पत्रकार के साथ आरोपी लोगों में से एक ने कवरेज करने आये पत्रकार के साथ बत्तमीजी भी की जहां पुलीस मुक दर्शक बनी रही घटना के मामले में पुलीस पिडितों की ताहिर मिलने पर आगे की कानूनी कारवाही कर रही है वहीं दूसरी और आरोपी के सामने पुलीस बेबस नजर आई लूसरी और मेरे मिलना पाई खी और चाराइ यह दोझा हो दुकान खर आपको की है जो आपके ऑपड़ी ए आभजा करने के लिए अउनके नामे उनका लिए पाइर उंप Coralities NTV Time, जानता की बात, जानता के साथ